ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो मीन यानी कि पाइसेस के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये वीडियो है आने वाले महीने यानी कि सितंबर 2023 के मासिक राशिफल के बारे में। कैसा रहेगा सितंबर का महीना मीन के जातकों के लिए? जो मेरा मासिक राशिफल होता है वो जीवन की मुख्य चीज़ों पर आधारित होता है, जैसे कि सामान्य विश्लेषण, career, business, income, investment, love life, married life, students और सेहत। कुछ उपाय भी अवश्य बताता हूँ जिनके करने से महीने की सकारात्मकता में वृद्धि अवश्य होगी। लग्न राशि से और चंद्र राशि से अलग अलग राशिफल नहीं बन सकते, यानी कि यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि मीन है, दोनों ही गाइडेंस के लिए इस राशिफल को देख सकते हैं। जैसा मेरा हमेशा से मानना है कि यदि आपको अपनी लग्न राशि कंफर्म है, वहाँ से आप राशिफल देखा करेंगे तो सटीकता बहुत अच्छी रहेगी, रिलेटेबिलिटी बहुत अच्छी रहेगी। लेकिन जिनको नहीं पता वो चंद्र राशि से भी गाइडेंस के लिए देख सकते हैं। इन शॉर्ट, लग्न राशि या चंद्र राशि जिनकी मीन है, दोनों ही इस गाइडेंस गाइडेंस के लिए इस राशिफल को देख सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं शुरुआत करते हैं सामान्य विश्लेषण के साथ। ये जो सितंबर का महीना है, जीवन में बहुत कुछ नया लेकर आएगा, बहुत ज़्यादा सकारात्मकता लेकर आएगा, स्टेबिलिटी लेकर आएगा, क्रिएटिविटी लेकर आएगा और कहीं ना कहीं जो मन भ्रमित हो गया था, जो आने वाला फ्यूचर उसको लेकर एक जो मन में दुविधा चल रही थी कि क्या होगा क्या नहीं होगा, कुछ कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, इन सब चीज़ों की दुविधा दूर होगी और ये महीना आपको एक नया रास्ता अवश्य दिखाएगा। कारण यह है कि अगस्त का महीना ऐसा था जहाँ पे बहुत सारे ग्रहों की वक्री स्थिति हो गई थी। कुछ ग्रह पहले से ही वक्री चल रहे थे, जैसे शनि महाराज शनि जून से ही वक्री चल रहे थे, लेकिन अगस्त में उनकी स्थिति बहुत ज़्यादा अतिवक्र हो गई थी। ग्रहों की चाल है, ज्योतिष में अलग अलग बताई गई है, वक्र अतिवक्र, चारी अतिचारी। तो शनि अतिवक्र हो गए थे और क्योंकि वो बारहवें घर में थे तो खर्चे बड़े होंगे, सेहत पर प्रभाव पड़ा होगा। शुक्र वक्री हो गए थे और शुक्र पंचम भाव में आकर वक्री भी हो गए थे, पतित भी हो गए थे, यानी कि मनोबल कभी कभी टूट गया होगा, फ्यूचर को लेकर कंफ्यूजन हो गई होगी, कुछ करने का मन नहीं कर रहा होगा, एक लेजीनेस भी आपके अंदर आ गई होगी। बुध भी वक्री हो गए थे छठे घर में, लड़ाई झगड़े होंगे, फ्रस्ट्रेशन बहुत रह रही होगी अगस्त के महीने में। तो ये जो सितंबर का महीना है, इन सब चीज़ों में सुधार होगा, क्योंकि शनि वक्री तो रहेंगे अब, लेकिन उनकी जो अतिवक्र अवस्था है वो कम हो जाएगी, वो थोड़े स्टेबल हो जाएंगे। शुक्र मार्गी हो जाएंगे और क्योंकि पंचम में मार्गी होंगे तो एक तरह से शुभ है, क्योंकि शुक्र अपने आप में धन के कारक है, लक्ष्मी है शुक्र, और लक्ष्मी स्थान में ही मार्गी हो जाएंगे। और जो मन बहुत विचलित सा रह रहा था, मनोबल टूट रहा था, कॉन्फिडेंस कम हो रहा था, पुरानी चीज़ों को ज़्यादा सोच रहे थे कि मैंने तब वो कर लिया होता, ये कर लिया होता, उस चीज़ से निकल पाएंगे। और बुध भी महीने के मध्य भाग में मार्गी हो जाएंगे और वो आपके छठे भाव में ही मार्गी होंगे, तो कुछ कानूनी कार्रवाई अटक रही थी वो भी दूर होगी और अपनी प्रॉब्लम्स का आप सॉल्यूशन ढूंढना शुरू कर देंगे उनसे भागने के बजाय। और एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि बृहस्पति वक्री हो रहे हैं, क्योंकि आपके लग्न के स्वामी हैं तो स्ट्रांग हो रहे हैं। कोई भी ग्रह जब वक्री होता है तो स्ट्रांग होता है। पॉजिटिव नेगेटिव अलग चीज़ होती है। कुछ लोग भ्रमित हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं, स्ट्रांग जब मैं बोलता हूँ तो नहीं, पॉजिटिव नेगेटिव अलग चीज़ होती है। अब आपका दुश्मन स्ट्रांग हो रहा है तो आपके लिए बुरा है, लेकिन आपका दोस्त स्ट्रांग हो रहा है तो आपके लिए अच्छा है। तो इसी तरह से बृहस्पति जब वक्री होंगे तो स्ट्रांग हो जाएंगे, लेकिन अच्छी चीज़ आपके लिए ये है कि वो आपके लग्न के स्वामी हैं और दसवें भाव के स्वामी हैं, तो उनका वक्र अवस्था में आना आपके लिए अच्छा प्रभाव ही देगा। तो इस वीडियो में हम इन सब चीज़ों की चर्चा करेंगे। सबसे पहले लग्न भाव को ही देखते हैं। लग्न में कोई ग्रह नहीं आएगा, चंद्रमा आएंगे ऑब्वियसली एक बार महीने में, आ, लेकिन हम मासिक राशिफल में उनको कंसिडर नहीं करते करते साप्ताहिक राशिफल में उनके बारे में बात करते हैं। तो लग्न पर अगर हम देखें किस ग्रह का प्रभाव है, लग्न पर मंगल का प्रभाव रहेगा और मंगल आपके एक तरह के योग कारक ग्रह हैं, आपके धन स्थान के स्वामी हैं, आपके भाग्य स्थान के स्वामी हैं और पूरे महीने लग्न को देखेंगे, धन आएगा, भाग्य साथ देगा और इन दोनों ही चीज़ों के कारण पूरा आपका भौतिक जीवन आगे बढ़ेगा। मंगल साहस देता है, मंगल पराक्रम देता है और क्योंकि सप्तम भाव में बैठकर देख रहे हैं, बिजनेस करते हैं तो भी लाभ होगा और क्योंकि ये मंगल दसवें घर को भी देख रहे हैं तो जॉब करते हैं तो भी लाभ होगा। जो कॉन्फिडेंस की कमी अगस्त के महीने में आ गई थी कि मैं कुछ नहीं कर सकता, जैसे मैंने कहा थोड़ी देर पहले, वो दूर होगी और आप अपने फ्यूचर को लेकर बहुत एक्साइटेड हो जाएंगे। फ्यूचर को लेकर आपका मनोबल बहुत बढ़ जाएगा। और यही मंगल अपने धनस्थान को भी देखेंगे। अपने धनस्थान अर्थात जो धनस्थान में आपकी राशि पड़ती है वो मंगल की ही है। तो जब भी कोई भावाधिपति भाव को देखता है तो भाव को स्ट्रॉन्ग करता है। तो ये महीना धन के संबंध में बहुत अच्छा है। तो सकारात्मकता यहीं से दिख रही है। और किसी ग्रह का डायरेक्ट इंपैक्ट नहीं रहेगा लग्न पर सत्रह तारीख तक, लेकिन सत्रह तारीख को सूर्य आपके सप्तम में आ जाएंगे और सूर्य और मंगल तेज हैं, सूर्य और मंगल ऊर्जा हैं, अग्नि तत्व हैं, तो दोनों ही का मिलन हो जाएगा सत्रह तारीख के बाद और दोनों ही मिलकर सप, आ, सप्तम से लग्न को देखेंगे, यानी कि नाम बनाने के लिए, पॉपुलैरिटी के लिए, एक अपनी अलग पहचान बनाने के लिए जो महीने के मध्य भाग का समय है, उसके बाद का समय है, वो अच्छा रहेगा। तो इन दोनों की दृष्टि आपके लग्न पर आपको देखिए, सूर्य क्या है, प्रकाश भी है, मंगल ऊर्जा है और दोनों ही जब मिलकर साथ में लग्न को देखेंगे तो आपका प्रकाश चमकेगा, आपकी पॉपुलैरिटी जैसे मैंने कहा वो बढ़ेगी, आप अपनी गुडविल बढ़ा सकते हैं, बना सकते हैं। कुछ ऐसी फील्ड में है जहां पर आप चाहते हैं कि आप पॉपुलर हों, आपका नाम बने, तो इससे महीने से श्रेष्ठ महीना आपको नहीं मिलेगा। तो अच्छी चीज़ है ये।
लग्न के बाद अगर हम किसी भाव को देखते हैं तो देखेंगे दूसरे भाव को। क्यों? क्योंकि वहाँ पे आपके लग्न के स्वामी बैठे हैं। जैसा मैंने कहा कि वो वक्री हो रहे हैं, अब गुरु चांडाल योग बनाकर बैठे हैं, जो मैं बहुत बार बता चुका हूँ कि उसको बुरा नहीं मानना चाहिए। जिसका बृहस्पति बहुत अच्छा होता है ना, वो व्यक्ति के पास दुनिया भर का ज्ञान होता है, लेकिन वो दुखी रहता है क्योंकि वो उस ज्ञान का उपयोग नहीं कर पाता धन कमाने के लिए। और आज के टाइम में यदि आपके पास धन नहीं है तो कहीं ना कहीं जीवन आपका बहुत दुख के साथ बीतेगा ही, इसमें कोई दो राय नहीं है। कभी कभी मुझे मैं जब कुछ लोगों की बात सुनता हूँ जो बोलते हैं कि धन कुछ नहीं होता, हंसी भी आती है और दुख भी होता है कि वो कौन से जीवन में जी रहे हैं, क्योंकि धन के बिना तो आज कुछ भी नहीं होता। तो गुरु चांडाल योग धन के लिए बहुत अच्छा होता है और बृहस्पति अब वक्री हो रहे हैं और राहु तो वक्र चलते ही हैं। अचानक से धन का लाभ हो सकता है आपको। आप देखिए, मीन वाले सोचते बहुत हैं, कभी कभी इनकी सोच बहुत विस्तृत हो जाती है, बृहत हो जाती है। बृहत क्योंकि बृहस्पति इनके लग्न के स्वामी है, बृहत मतलब बड़ी। लेकिन अब जब राहु बृहस्पति का साथ है और वक्री बृहस्पति हो रहे हैं, आपको बहुत अच्छे आइडियाज आएंगे जिससे आप धन कमा सकते हैं। ये बृहस्पति दसवें घर के भी स्वामी यानी कि कार्य क्षेत्र में भी आगे बढ़ेंगे और अपने पूरे जीवन को एक सही डायरेक्शन में लेकर जाना ये इस महीने आप कर पाएंगे। और क्योंकि ये सेविंग्स के स्थान पे भी है तो आपको सेविंग्स से भी कुछ लाभ मिल सकता है और सेविंग्स की अपॉर्चुनिटी भी आ सकती है। क्योंकि लग्न के स्वामी स्ट्रांग हो रहे हैं, यानी कि अपने जीवन की बागदौड़ अपने हाथ में लेने के लिए ये जो महीना है बहुत अच्छा है। अपने आप धन योग बना रहे हैं, लेकिन जो उलझने राहु के होने के साथ कभी कभी आ जाती हैं, क्या आती हैं कि व्यक्ति थोड़ा भ्रमित हो जाता है, व्यक्ति पुरानी चीज़ों को सोचना शुरू कर देता है या फिर व्यक्ति इलॉजिकल निर्णय कभी कभी ले लेता है। लेकिन अब जब बृहस्पति और स्ट्रांग हो जाएंगे तो जो थोड़ी सी कमी राहु के होने के कारण आती है वो भी कम हो जाएगी। पंचम भाव को देखते हैं तो वहाँ पर शुक्र मार्गी हो जाएंगे और वो लक्ष्मी के कारक हैं और यहाँ से बैठकर सीधा लाभ स्थान को देखेंगे। जो पैसा अटक रहा था, जो काम अटक रहा था, जो जीवन में ऑब्स्टेकल्स आना शुरू हो गए थे, वो भी अब कम होना शुरू हो जाएंगे। छठे भाव में सूर्य बुध की जोड़ी रहेगी सत्रह तारीख तक। सूर्य का छठे घर में आना बहुत अच्छा होता है क्योंकि यहाँ पर वो दुश्मनों पर हावी करते हैं व्यक्ति को, लीगल कार्यों में सफलता दिलाते हैं। व्यक्ति की जो व्यक्ति का जो मनोबल होता है वो तो बढ़ता ही है, व्यक्ति कुछ ना कुछ करने पर उतारू हो जाता है और उसके कारण सफलता उसको मिलती ही है। और उसके बाद वो आ जाएंगे सूर्य आपके सप्तम भाव में। खैर बात करेंगे उनकी अभी थोड़ी देर में। बुध की बात करते हैं। बुध आपके छठे घर में सोलह तारीख के बाद मार्गी हो जाएंगे। अब बुध क्योंकि छठे घर में मार्गी हैं, वक्री हो गए थे, अगस्त के महीने में फ्रस्ट्रेशन आपको बहुत हो रही होगी। आप रेट्रोस्पेक्ट में देखेंगे ना आप खुद सोचेंगे कि क्यों मैं उस चीज़ पर गुस्सा कर रहा था, क्यों इस चीज़ पर मुझे क्रोध आ रहा था, क्यों मैं छोटी छोटी चीज़ों पर फ्रस्ट्रेट हो रहा था। लेकिन जैसे ही ये सोलह तारीख का समय आएगा, बुध मार्गी हो जाएंगे तो फ्रस्ट्रेशन में कमी आएगी। सूर्य आ जाएंगे सप्तम में मंगल के साथ। मंगल तो मैं बता ही चुका हूँ सप्तम भाव में आपको अच्छा प्रभाव देंगे, और ये सूर्य का मंगल के साथ आना बिजनेस के लिए बहुत अच्छा होगा। बिजनेस में इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी मिलेगी, खर्चा बिजनेस में अवश्य बढ़ेगा लेकिन बिजनेस का नाम बनेगा, क्योंकि सूर्य प्रकाश है और बिजनेस के स्थान में आ रहे हैं, मंगल के साथ आ रहे हैं, योग कारक है। लेकिन यही चीज़ मैरिड लाइफ पर अलग प्रभाव देगी। तभी मैं कहता हूँ ज्योतिष की विशेषता ही यही है कि एक ग्रह एक चीज़ के लिए जहाँ अच्छा प्रभाव देता है, वहीं दूसरी चीज़ के लिए नेगेटिव प्रभाव देता है। तो सप्तम में मंगल तो बने हुए हैं, मंगल दोष ऑलरेडी अगस्त में प्रॉब्लम शुरू हो गई होंगी, अब सूर्य भी आ जाएंगे तो थोड़ा सा और तंग करेंगे। बात करेंगे उनकी मैरिड लाइफ के जब सिचुएशन में हम आएंगे। केतु आपके अष्टम में बने रहेंगे। अब केतु लंबे समय से अष्टम में है, बिजनेस में लाभ आया होगा आपके, क्यों? क्योंकि केतु सप्तम से दूसरे में थे। अगर आपने पिछले डेढ़ महीने में अपने आप को, डेढ़ साल में सॉरी, अगर पिछले डेढ़ साल में यानी कि 2022 अप्रैल से अपने आप को अपने बिजनेस के संदर्भ में चेंज किया होगा, आपने अपने आप में चेंजेस लाए होंगे, आपने अपने आप को अपडेट किया होगा, तो बहुत अच्छा समय है रहा होगा आपका। लेकिन अगर आप वैसे ही चलते रहे होंगे तो केतु अच्छा प्रभाव नहीं देता। वही चीज़ अब सप्तम में जब केतु आने वाले हैं अक्टूबर में, आपको अपने बिजनेस में, अपनी इमेज में बदलाव लाना पड़ेगा। केतु बिना बदलाव के अच्छे रिजल्ट नहीं देते, लेकिन अगर आप बदलाव लाए, केतु सूक्ष्मता है तो आपको डिटेल्स पर काम करना पड़ेगा। और ये केतु सप्तम में आने वाले हैं, ये आपके बिजनेस को, आपकी इमेज को बदल के रख देंगे अच्छे के लिए। लेकिन दोबारा वही कहूँगा, केतु सप्तम में आ रहे हैं, मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स बढ़ने वाली हैं, तैयार हो जाइएगा, क्योंकि नवंबर के बाद से मीन के लिए मैरिड लाइफ में बहुत प्रॉब्लम्स आएंगी। आप खुद देखेंगे, फिर बोलेंगे कि हाँ आपने कहा था सितंबर में ही कि मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम आने वाली है, और वो शुरू हो जाएंगे, और दस्तक उसकी अभी से आना शुरू हो गई होगी। शनि बारहवें घर में बैठे रहेंगे, और जैसा मैंने कहा उनकी अतिवक्र अवस्था से वो थोड़ा सा कम स्पीड उनकी हो जाएगी पीछे जाने वाली। विपरीत राजयोग बनाकर बैठे हैं, और ध्यान क्या देना है, वो आपके लग्न के स्वामी को देख रहे हैं, यानी कि बृहस्पति को, और बृहस्पति भी वक्री हो रहे हैं। बृहस्पति का जो बल है वो और बढ़ रहा है। तो ये महीना एक नई डायरेक्शन के लिए देने के लिए अपने जीवन को, मैं दो तीन बार इस चीज़ को बोल चुका हूँ कि नई दिशा दिखाने के लिए अपने जीवन को सबसे उत्तम है, अति उत्तम है। इस महीने का लाभ उठाइएगा। ध्यान ये देना है कि लग्न पाप कर्तरी में है, क्योंकि एक साइड शनि दूसरी साइड राहु, तो यहाँ पर सेहत पर बहुत अभी भी आपको ध्यान देना है। पिछले दो तीन महीने से कहते आ रहा हूँ मीन को कि सेहत का ध्यान दीजिए, और इस महीने भी यही कहूँगा, सेहत पर ध्यान आपको देना ही पड़ेगा। जो विशेष योग आपके लिए बन रहे हैं, आपके लिए विपरीत राजयोग बन रहा है शनि द्वारा। सूर्य सोलह सत्रह तारीख तक विपरीत राजयोग बनाकर बैठेंगे। आपके लिए बुध आदित्य योग बनेगा सोलह तारीख तक, और इसके साथ ही आपके लिए दाम योग बन रहा है आपके लिए जिस तरह से बन रहा है, तो इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए इस महीने आ सकती हैं। कुछ विशेष प्रिडिक्शंस मेरी तरफ से। ये महीना भाग्य का बहुत साथ मिलेगा, क्योंकि भाग्य के स्वामी तो आपके लग्न को देखते ही रहेंगे, तो भाग्य का साथ आपको बहुत मिलेगा। इसके साथ ही स्ट्रेंथ आएगी आपके अंदर, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। सेल्फ एक्सेप्टेंस बहुत इंपॉर्टेंट होती है। जो व्यक्ति अपने आप को एक्सेप्ट नहीं कर पाता वो कभी भी सफलता नहीं पाता। ये महीना आप अपनी गलतियों को जानेंगे, उन पर काम करके सफलता पाएंगे और इसके साथ ही बहुत कुछ सीखने का मौका मिलेगा। प्रॉपर्टी संबंधित कुछ लाभ मिल सकते हैं आपको, आपको गाइडेंस मिलेगी, आपको हमेशा प्रोटेक्शन मिलेगी, घर वालों का साथ मिलेगा, अपनों का साथ मिलेगा। और जैसा मैं पहले भी बोल चुका हूँ, भाग्य इस महीने आपके लिए कुछ नया लेकर आ रहा है, तो उसके लिए तैयार रहेगा। नेगेटिव पॉइंट्स, ओवर एक्सपेक्टेशंस, अपने आप से ये प्रॉब्लम आपको देगा, क्योंकि जब हम अपने आप से ही ओवर एक्सपेक्ट करते हैं फिर चीज़ें नहीं जाती उस हिसाब से, तो फिर परेशान हो जाते हैं। और इसके साथ ही आ, आपके आपसी संबंधों में स्पेशली कुछ निकटतम लोगों से थोड़ा सा विकार आ सकता है ईगो के कारण। बृहस्पति ईगो है, बृहस्पति के बहुत अच्छे पॉइंट्स हैं लेकिन नेगेटिव भी बहुत है, उसमें से एक ईगो भी है, तो उसके कारण भी थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। तो इन सब चीज़ों का ध्यान दीजिएगा। करियर की तरफ चलते हैं। जहाँ तक करियर की बात है, महीना बहुत शुभ है। कारण क्या है कि देखिए, दसवां भाव करियर का होता है, वहाँ पे मंगल की दृष्टि तो पड़ ही रही है। मंगल आपके भाग्य स्थान के धन स्थान के स्वामी हैं। धनस्थान दूसरा भाव अर्थ त्रिकोण भी होता है और करियर के लिए बहुत महत्वपूर्ण बन जाता है। मंगल आपके एक तरह से योग कारक ग्रह है। कई ज्योतिष शास्त्र नहीं मानते, कुछ मानते हैं, लेकिन मेरा हमेशा से मानना है कि मीन के लिए मंगल योग कारक बन जाते हैं। और मंगल का प्रभाव दसवें पर व्यक्ति के अंदर कॉन्फिडेंस बढ़ाता है और मंगल दसवें से दसवें में है, यानी कि रिकॉग्निशन भी मिलेगा। तो महीना करियर के लिए बहुत अच्छा है। और दसवें भाव के स्वामी बृहस्पति वक्री हो रहे हैं, यानी कि स्ट्रांग हो रहे हैं, तो कार्य क्षेत्र में भी हाँ काम का भार बहुत रहेगा, नया काम आपको दिया जा सकता है, लेकिन ये महीना कार्य क्षेत्र में अपना नाम बनाने के लिए, पहचान बनाने के लिए, आगे बढ़ने के लिए, प्रमोशन के लिए, पद प्राप्ति के लिए बहुत शुभ है। और बृहस्पति ना केवल वक्री हो रहे हैं, बृहस्पति की नवी दृष्टि कहाँ रहेगी? आपके दसवें भाव पर, यानी कि उसको और स्ट्रांग कर रहे हैं वक्री होकर। तो ये महीना कार्य क्षेत्र के लिए अति श्रेष्ठ है। आपके जो मंगल है वो लाभ स्थान सॉरी भाग्य स्थान के स्वामी है, जो दसवें से नवम है। अगर आप अपने कार्य क्षेत्र में ट्रांसफ़र चाह रहे थे, कभी कभी होता है कि व्यक्ति काम करता है, उसका मन होता है कि आसपास कहीं पे उसको ट्रांसफ़र मिल जाए, और आपकी कंपनी अगर बड़ी है तो उसके लिए यदि आप ट्राई करेंगे तो आपको ट्रांसफ़र भी प्राप्त हो सकता है। ध्यान ये बस देना है कि दसवें भाव से अष्टम में, लग्न से पंचम में शुक्र हैं जो अभी भी पतित हैं, यानी कि ऑफिस पॉलिटिक्स तो स्टार्ट हो चुकी है और उसका प्रभाव कहीं ना कहीं इस महीने दिख सकता है। और यकीन मानिए, कोई ऐसा व्यक्ति जिस पर आप बहुत ट्रस्ट करते हैं वो भी उस गॉसिप में, वो भी उस ऑफिस पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व है, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। लेकिन इन सब चीज़ों को छोड़ दें तो महीना अच्छा है। जो आपका अर्थ त्रिकोण के भाव हैं दो छः दस, उसमें से दूसरा भाव छठा भाव काफ़ी ग्रहों से भरा हुआ होगा, यानी कि कार्य का प्रेशर बढ़ेगा, कार्यभार बढ़ेगा, बिजी बहुत रहेंगे, लेकिन ये महीना बहुत प्रोडक्टिव होने वाला है। तो बिजनेस करियर के हिसाब से महीना आपका अच्छा है। स्पेशल प्रेडिक्शंस मेरी तरफ से, अपने काम पर ध्यान दीजिएगा, कैसे उसको ग्रो करें उस पर ध्यान दीजिएगा। जहाँ पे आर्ग्यूमेंट्स होते हैं वहाँ पे आपको स्टेप बैक ले लेना है, वहाँ पे आपको नहीं पढ़ना, हर चीज़ को कंट्रोल नहीं करना, अपने काम से काम रखना है, उसको किस तरह से श्रेष्ठ करें, जो आपको काम दिया गया है कार्यक्षेत्र में सिर्फ उसको ही बेटर करने पर आपने ध्यान देना है। क्लैरिटी बहुत आएगी इस महीने और कहीं ना कहीं आ, आपको अपने करियर को प्लान करने का भी मौका मिलेगा। तो इन सब चीज़ों के हिसाब से अच्छा दिख रहा है। नेगेटिव फ्रेंडशिप में मत आइएगा, आपके कलीग्स भले कितने अच्छे फ्रेंड हो, कहीं ना कहीं वो आपके कॉम्पिटिटर ही होते हैं। मैंने कई बार ऐसे लोगों को देखा है जो जिनको आपके अपने बहुत क्लोज फ्रेंड से, जो कलीग्स थे, उनसे धोखा मिला है जब प्रमोशन की बात आती है या फिर किसी और चीज़ की बात आती है। तो ये महीना भी कहीं ना कहीं वैसा हो सकता है। और इसके साथ ही कभी-कभी आप अपना कंपोजर खो देंगे और उसका प्रभाव आपके कार्यक्षेत्र पे पड़ सकता है। यूजुअली ये जो मीन वाले जातक होते हैं बाहरी दुनिया में बहुत कंपोज रहते हैं, जो उनका गुस्सा निकलता है वो घर वालों पर निकलता है, लेकिन यहाँ पर आपका थोड़ा सा जो एंगर है वो बाहर भी निकल सकता है, करियर पे भी निकल सकता है। तो इसका ध्यान दीजिएगा। यदि marketing, sales, advertisement industry, entertainment industry, event management से जुड़ा कुछ काम, फूड से जुड़ा काम, हॉस्पिटैलिटी से जुड़ा काम, आ, कुछ भी आप करते हैं तो आपको लाभ होगा। बिजनेस की तरफ चलते हैं। बिजनेस के लिए भी महीना बहुत अच्छा है। कारण क्या है, सप्तम भाव बिजनेस का होता है, बृहस्पति कारक होते हैं व्यापार के लिए, व्यापार के कारक या आपकी व्यापारी बनने की क्षमता या व्यापार क्षमता कितनी है वो बुध से देखी जाती है। सभी की स्थिति थोड़ी अच्छी हो रही है इस महीने। सप्तम में तो मंगल है जो आपके धन स्थान के लाभ स्थान, धन स्थान और भाग्य स्थान के स्वामी हैं। भाग्य स्थान के स्वामी होने के नाते वो केंद्र में बैठे हैं, यानी कि त्रिकोण के स्वामी केंद्र में है तो राजयोग भी बन रहा है। तो सप्तम में जब राजयोग बन रहा है तो बिजनेस के लिए तो अच्छा होगा ही। और सप्तम के स्वामी बुध वो भी इस महीने मार्गी हो जाएंगे, तो जो उलझने आ रही थी, जो रुकावटें आ रही थी, जो डिले हो रहा था वो भी दूर हो जाएगा। और सूर्य का सप्तम में आना, जैसा मैं बता चुका हूँ, गुडविल बढ़ेगी, नाम बढ़ेगा और आपके बिजनेस का प्रकाश बढ़ेगा। सूर्य क्या है, प्रकाश है, बिजनेस का प्रकाश यानी कि पॉपुलैरिटी। तो ये महीना बिजनेस के संबंध में आपका बहुत अच्छा है। खर्चे आपके बहुत बढ़ेंगे बिजनेस में, क्योंकि सूर्य सप्तम से बारहवें के स्वामी हैं। लेकिन हाँ, ये दिख रहा है कि बिजनेस में महत्वपूर्ण खर्चे करने होंगे, ऐसा नहीं कि फालतू की एक्सपेंसेस हो रहे, नहीं। जो बिजनेस करते हैं वो जानते होंगे कि समय समय पर आपको अपने आप को अपग्रेड करना पड़ता है। कि कभी आप, आपका कोई मैन्युफैक्चरिंग है तो कभी कोई मशीनरी नहीं लानी पड़ती है, इक्विपमेंट्स नहीं लाने पड़ते हैं, सामान बदलना पड़ता है, ट्रेडर बदल गया आपका, तो कुछ ना कुछ वो बदलाव दिख रहे हैं, लेकिन ये अच्छे के लिए हैं। तो बिजनेस में इन्वेस्टमेंट दिख रही है, खर्चे थोड़े बढ़ेंगे in the form of investment, तो ये एक अच्छी चीज़ है। तो ओवरऑल बिजनेस के संबंध में आपके लिए ये महीना अच्छा ही है।
सप्तम से अष्टम में बृहस्पति वक्री हो रहे हैं, यानी कि स्टेबिलिटी भी, अचानक से काम आपका बढ़ जाएगा, जिसके कारण, और जो बिजनेस करते हैं वो काम से पीछे नहीं हटते या नहीं हटना चाहिए, क्योंकि बिजनेस में जब आप खाली बैठते हैं तब परेशान होते हैं, जब काम आपके पास आता है तो आप खुश रहते हैं। तो वैसा ही बिजनेस में दिख रहा है। तो ओवरऑल महीना बिजनेस के संबंध में बहुत अच्छा है। कुछ स्पेशल प्रेडिक्शंस मेरी तरफ से, अपने बिजनेस में इन्वॉल्वमेंट बढ़ाइएगा, पैशनेटली अपने बिजनेस में इन्वॉल्वमेंट बढ़ाइएगा, थोड़ा डाउन टू अर्थ रहेंगे अच्छा रहेगा। साहस और दुस्साहस में केवल एक रेखा होती है, तो साहस ही रहेंगे वो दिख भी रहा है, लेकिन दुस्साहस पे मत जाइएगा, वो दुस्साहस व्यक्ति को मूर्खतापूर्ण कार्य भी कराती है। तो यानी कि अपने ओवर एक्साइटमेंट पे आपको कंट्रोल करना है। इंट्यूशन अच्छी रहेगी, कम्युनिकेशन पर बहुत काम करना पड़ेगा, अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आपके पास अवश्य आएंगी, और जितना डिस्ट्रैक्टेड कम रहेंगे उतना बिजनेस में बहुत अच्छा कर पाएंगे। जहाँ डिस्ट्रैक्शंस बढ़ गई वहीं पे प्रॉब्लम बढ़ जाएगी। नेगेटिव पॉइंट्स, आलस्य थोड़ा सा रहेगा बिजनेस के संबंध में, वहाँ पे जितना पोटेंशियल है वहाँ तक नहीं पहुँच पाएंगे, तो आलस्य त्यागिएगा। और इसके साथ ही पार्टनर से मिसअंडरस्टैंडिंग, उसके कारण थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। Real estate, manufacturing, import export, cosmetics, fashion, दवाइयाँ या फिर मीडिया, इनसे जुड़ा कुछ भी बिजनेस है आपका तो बहुत लाभ होगा। चलते हैं इनकम, इन्वेस्टमेंट, एक्सपेंसेस की तरफ। इन्वेस्टमेंट से स्टार्ट करेंगे। शुरुआती दस दिन बहुत अच्छे हैं, बीच के दस दिन भी अच्छे हैं, लेकिन यहाँ पर अपने आपको कुछ नए तरीके ढूंढने पड़ेंगे इन्वेस्टमेंट के, थोड़ा रिसर्च कीजिएगा। और अंतिम दस दिन भी बहुत शुभ है, यानी कि ओवरऑल इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से महीना बहुत अच्छा है। इनकम की तो बात कर ही चुका हूँ मैं शुरू में, अभी बता देता हूँ कि आपके धन स्थान के स्वामी मंगल लग्न को देख रहे हैं तो धनयोग बनता है। आपके धन स्थान में बृहस्पति वक्री हो रहे हैं, स्ट्रांग हो रहे हैं, तो धन स्थान भी स्ट्रांग हो रहा है। और आपके लाभ स्थान के स्वामी तो विपरीत राजयोग बनाकर बैठे हैं, यानी कि अटका हुआ पैसा भी आ सकता है और अनएक्सपेक्टेड सोर्सेज से पैसा आ सकता है। तो ये महीना कहीं ना कहीं आ, पैसा कमाने के लिए तो बहुत अच्छा है। खर्चे तो देखिए आपके बढ़ ही रहे होंगे जनवरी से, क्योंकि बारहवें घर के स्वामी बारहवें में आ गए थे शनि महाराज। आ, लेकिन अभी बारहवें घर के स्वामी के बारहवें में आने से होता क्या है कि व्यक्ति अच्छी चीज़ों पे खर्चा करता है या फिर उन चीज़ों पे खर्चा करता है जहाँ से उसको ग्रोथ मिलती है, एक तरह से जो इन्वेस्टमेंट होती है। तो खर्चा तो आपका देखिए बढ़ेगा। इस महीने दवाइयों पर खर्चा दिख रहा है, धार्मिक कार्यों पर बहुत खर्चा दिख रहा है, यात्राओं पर खर्चा दिख रहा है, धार्मिक यात्राओं पर खर्चा दिख रहा है, और इसके साथ ही फ्यूचर को लेकर कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट करते हुए आप दिख रहे हैं। चलते हैं लव एंड रिलेशनशिप की तरफ। महीना वैसे तो ठीक है, सबसे पहले नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की बात करेंगे। देखिए जो शुरुआती दस दिन है यहीं पर बस संभावना है, यहाँ पर बातचीत नहीं स्टार्ट होती दोबारा तो ज़्यादा ट्राई मत कीजिएगा।
जहाँ तक नए रिलेशनशिप की बात है उसके लिए महीना बहुत अच्छा है, पूरा ही महीना ठीक है। अगर आपकी किसी से बातचीत चल रही थी, चीज़ें ठीक तरह से आगे बढ़ रही थी, तो हाँ, नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए महीना अच्छा है, संभावना बहुत ज़्यादा है। अब उनकी बात करते हैं जो लोग रिलेशनशिप में ऑलरेडी हैं, उनके लिए महीना अच्छा रहेगा। कारण क्या है कि शुक्र वक्री से मार्गी हो जाएंगे पंचम में, तो जो उलझनें अगस्त में आई थी, कई लोगों के तो ब्रेकअप तक बात पहुंच गई होगी या बहुत झगड़े हुए होंगे, ट्रस्ट इश्यूज हुए होंगे, डिस्ट्रैक्शंस आई होंगी, लेकिन वो इस महीने दूर होगा। और शुक्र का मार्गी होना रोमांस, प्यार, ये सब चीज़ों को और बढ़ाएगा। तो ये महीना कहीं ना कहीं रिलेशनशिप के संबंध में अच्छा है। बस ध्यान ये देना है कि आपके पंचम के स्वामी चंद्रमा बनते हैं, जो बहुत चारी ग्रह यानी कि बहुत तेज़ भागते हैं, तो अपने मूड पर थोड़ा कंट्रोल कीजिएगा, अदरवाइज़ तो महीना अच्छा है। कुछ स्पेशल प्रेडिक्शंस मेरी तरफ से, ना कहना सीखिएगा। हर जगह हाँ कहना इस महीने रिलेशनशिप में आपको नुकसान देगा, ओवर थिंकिंग नुकसान देगी और डिस्ट्रैक्शंस भी नुकसान देंगे। तो इन सब चीज़ों पर आपको बहुत काम करना है। एक्सपेक्टेशन ज़्यादा मत रखिएगा और कॉम्प्लेक्स ज़्यादा अपने आप को सुपीरियर मत समझिएगा, क्योंकि आपके अंदर थोड़ी सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स आती हुई इस महीने दिख रही है और कई रिलेशनशिप का अंत ही इस कारण से होता है। अपने ईगो को राइज मत करने दीजिएगा और ज़्यादा डोमिनेटिंग मत होइएगा। ये महीना बहुत डिमांडिंग भी कभी-कभी हो सकते हैं और इन सब चीज़ों के कारण जो अच्छा टाइम चल रहा था उस पर नेगेटिव प्रभाव पड़ सकता है। तो इन सब चीज़ों पर काम कीजिएगा, अदरवाइज़ तो ये महीना आपका अच्छा है। मैरिड लाइफ की तरफ चलते हैं। मैरिड लाइफ के लिए महीना बहुत अच्छा नहीं है। मैंने शुरुआत में ही कहा था कि महीना श्रेष्ठ नहीं है, अच्छा नहीं है मैरिड लाइफ के लिए। एक तो मंगल ऑलरेडी है सप्तम में, मंगल दोष बनाकर बैठे हैं। सूर्य भी आ जाएंगे, सूर्य सेपरेटर है, बिल्कुल भी अच्छा प्रभाव नहीं होता। और सप्तम के स्वामी अपने से बारहवें में, लग्न से छठे में है और सोलह सत्रह तारीख तक तो वक्री रहेंगे। और केतु आने को है सप्तम में, केतु का प्रभाव दिखने लग जाएगा। तो मीन के लिए, मीन वाले जातकों के लिए मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स आना शुरू हो जाएंगी अब, तो उसके लिए तैयार रहिएगा। अभी से संकेत मिलना शुरू हो जाएंगे और नवंबर के बाद तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आएंगी। तो मैरिड के मैरिड लाइफ के लिए महीना अच्छा नहीं है। एकमात्र शुभता यह है कि शुक्र मार्गी हो रहे हैं, तो यहाँ से थोड़ी सी कंपैटिबिलिटी, रोमांस आदि वापस आता है, लेकिन फिर भी मैरिड लाइफ के लिए महीना अच्छा नहीं है। मैं यही कहूँगा कि अगर प्रॉब्लम चल रही है तो उसका जल्दी से निवारण कर लीजिएगा। छोटे छोटे इश्यूज़ भी बहुत बड़े हो जाएंगे, इसलिए छोटी छोटी प्रॉब्लम्स पर ही काम करना है और जहाँ तक हो सके वहाँ तक अपने बीच में चीज़ें रखनी है। और अगर प्रॉब्लम ज़्यादा हो रही है तो घर के बड़ों को इन्वॉल्व करना है। दोस्तों को, रिश्तेदारों को ज़्यादा इन्वॉल्व आपने किया तो प्रॉब्लम्स बढ़ जाएंगी। जो घर के गिने चुने बड़े हैं, जो आपका सच में अच्छा चाहते हैं, वरना अधिकतम क्या होता है कि इवन आपके रिलेटिव्स भी हैं, भले आपके मुंह पर बहुत अच्छा बोले, उनके मन में यही होता है कि प्रॉब्लम कब बढ़े और कब हम मज़ा लें। तो ऐसे लोगों से दूर रह के अपने घर के बड़ों के साथ केवल कुछ जो दो तीन लोग होते हैं उनके साथ अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने का प्रयास करेंगे, ऑनेस्ट रहेंगे तो कहीं ना कहीं महीने महीने में सकारात्मकता बढ़ेगी। लेकिन अगर नहीं रह पाए ऑनेस्ट, बात फैला दी बाहर, लड़ाई झगड़े सबके सामने हो रहे हैं, तो फिर ये महीना मैरिड लाइफ के लिए और भी प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। स्टूडेंट्स की तरफ चलते हैं। एग्ज़ाम से शुरू करेंगे। शुरुआती दस दिन ठीक है, लेकिन यहाँ पर आपकी ऊर्जा बहुत खंडित रहेगी, आपका ध्यान अलग अलग डायरेक्शन में भागेगा, इसके कारण सफलता नहीं मिलेगी। जो मध्य के दस दिन हैं ये बहुत अच्छे हैं और जो अंतिम दस दिन हैं ये भी आपके अच्छे हैं। जहाँ तक वैसे स्टूडेंट्स की बात है, महीना ठीक रहेगा। कारण क्या है कि शुक्र पंचम में आपके मार्गी हो जाएंगे, तो जो कार्य अटक रहे थे, जो उलझने आ रही थी वो दूर होंगी। और क्योंकि शुक्र आठवें घर के भी स्वामी है, तो जो रिसर्च बेस्ड स्टडीज़ करते थे वो अच्छे हैं, उनके लिए अच्छा रहेगा। और बृहस्पति पंचम से दसवें में वक्री हो रहे हैं, तो जो स्टूडेंट्स जॉब ढूंढ रहे थे उनके लिए भी महीना बहुत अच्छा है। तो हाँ, स्टूडेंट्स के लिए मैं यही कहूँगा कि बस थोड़ा सा अपने आप को डिस्ट्रैक्शन से दूर रख लेंगे तो महीना बहुत अच्छा जाएगा। सेहत की बात करते हैं। सेहत के हिसाब से तो बहुत ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि लग्न के स्वामी वक्री हो रहे हैं। भले ही पैसा बहुत दे दें, लेकिन वक्री ग्रह सेहत के लिए अच्छा नहीं होता, स्पेशली लग्न के स्वामी। और अब देखिए आपके जो आपका जो लग्न है वहाँ पर एक तो पहले ही वो पाप कर्तरी योग में था, अब दो वक्री ग्रह आसपास हो गए हैं। इसका एक अच्छा प्रभाव भी हो सकता है। वो ये है कि यदि आपने अपने लाइफस्टाइल को चेंज कर लिया तो अधिकतम आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं वो दूर हो जाएंगी, क्योंकि मीन के साथ जो अधिकतम हेल्थ इश्यूज आते हैं उनके लाइफस्टाइल के कारण आते हैं, क्योंकि लेज़ी होते हैं अधिकतम। अब ऐसा नहीं कि सारे ही मीन वाले लेज़ी होंगे, जिनके शनि बहुत अच्छी पोजीशन में है, सूर्य अच्छी पोजीशन में है, तो वो लेज़ी नहीं होते, लेकिन अधिकतम 80% में लेजीनेस होता है। तो अगर आप अपने लाइफस्टाइल को इस महीने बदलने का प्रयास करते हैं, अपने फूड हैबिट्स को बदलने का प्रयास करते हैं, तो चीज़ें आपके फेवर में जा सकती है। लेकिन अगर इस महीने भी आप अपने लाइफस्टाइल में बदलाव नहीं ला पाए तो प्रॉब्लम्स और बढ़ेंगे। और अगर हम देखें अपने आसपास तो हमें जो अधिकतम आजकल प्रॉब्लम्स होती हैं वो लाइफस्टाइल डिजीज़ होती हैं, वो भले ही डायबिटीज़ हो, बीपी हो, स्ट्रेस के कारण जो मानसिक प्रॉब्लम्स होती हैं, ये सब कहीं ना कहीं लाइफस्टाइल से जुड़ी हुई होती हैं। तो ये महीना अपने लाइफस्टाइल पे काम करेंगे, चीज़ें ठीक होंगी। आँखों की प्रॉब्लम, पैरों की problem, sleep disorder, digestive problems, hormonal problem, ये ज़्यादा तंग करेंगी। महीने के शुरुआती दस दिन यदि आपको हृदय संबंधित प्रॉब्लम है दिक्कत होगी, शोल्डर के आसपास चोट लग सकती है, कोई प्रॉब्लम हो सकती है, और इन्फेक्शन तंग करेंगे, स्पेशली प्राइवेट पार्ट से जुड़े। जो मध्य भाग है यहाँ पे दोबारा हृदय संबंधित प्रॉब्लम दिख रही है, चेस्ट संबंधित प्रॉब्लम दिख रही है, और पेट में जलन, बॉडी में हीट ज़्यादा रहेगी। जो अंतिम दस दिन है, जोड़ों का दर्द, हाथों से संबंधित कोई problem, ENT ear nose throat की कोई प्रॉब्लम, और इसके साथ ही आपको लिवर की प्रॉब्लम तंग करेगी। उपाय की बात कर लेते हैं। ये उपाय आपको एक बार करना है, महीने के किसी भी शुरुआती दिन में कर लेंगे अच्छा रहेगा।
घर में रहकर करेंगे तो ठीक है, लेकिन सबसे अच्छा प्रभाव इसका तभी आएगा जब यदि आप किसी मंदिर आदि में जाकर करते हैं। जो नहीं जा सकते मंदिर, घर में यथासंभव कीजिएगा। आपको शिव मंदिर जाना है, शिवलिंग का दूध से अभिषेक करना है और फिर थोड़े से शहद से अभिषेक करना है, या फिर दोनों को मिलाकर भी एक द्रव्य बना ले और उससे शिवलिंग का अभिषेक करिए। फिर गंगा जल से अभिषेक कीजिए और ग्यारह बेलपत्र आपको शिवलिंग पर अर्पण करने हैं और दो तरह के फूल आपको शिवलिंग पर अर्पण करने हैं और चंदन का तिलक लगाना है। ये करने के बाद आपको ओम विश्वेश्वराय नमः, ओम विश्वेश्वराय नमः इस मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करना है और शिव चालीसा का भी दो बार पाठ करना है। ये उपाय आप कर लेंगे, जो महीना आपका अच्छा जाने वाला है वो और अच्छा जाएगा। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। अगली वीडियो में मिलता हूँ आपसे, तब तक के लिए ओम।